जिम, स्पा और स्विमिंग पूल ये भी अब खोलने अलाउ होंगे मंडे से। मंडे से सात तारीख से नवीं से बारहवीं के स्कूल खोल दिए जाएंगे। नर्सरी से आठवीं क्लास तक के स्कूल उसके अगले हफ्ते से खोल दिए जाएंगे, अगले मंडे से, यानी कि चौदह तारीख से। सात तारीख से दिल्ली के सभी कॉलेजेस भी खोल दिए जाएंगे। और अब कॉलेजेस को कहा गया है कि वो ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे, अब उनकी ऑनलाइन क्लासेस नहीं चलेंगी, बल्कि सब के सब अब ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे। अभी नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा, लेकिन उसका टाइम अब ग्यारह बजे से होगा। सभी ऑफिसेज अब हंड्रेड परसेंट अलाउड होंगे। अभी तक फिफ्टी परसेंट की कैपेसिटी में अलाउ किया गया था, अब सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट ऑफिसेज हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी के साथ फंक्शन कर सकेंगे। दिल्ली में कोविड के केसेस अब काफ़ी कंट्रोल में हैं और पॉजिटिविटी रेट भी बहुत नीचे आ गया है अभी। तो वैसे में आज डीडीएमए की मीटिंग में कई अहम फैसले लिए गए जिससे दिल्ली के लोगों की ज़िंदगी पटरी पे लौटे और पढ़ाई लिखाई से लेके लोगों का रोज़गार, लोगों के कामकाज तक सब पटरी पे लौटें। तो इसके लिए सात महत्वपूर्ण फैसले डीडीएमए की मीटिंग में लिए। सबसे पहले तो स्कूलों के संबंध में है कि स्कूल अब अगले हफ्ते से खोले जाएंगे। मंडे से सात तारीख से नवीं से बारहवीं के स्कूल खोल दिए जाएंगे और धीरे धीरे, क्योंकि अब कोविड केसेस भी कम हो गए हैं और साथ साथ में नवीं से बारहवीं के एज के बच्चों के वैक्सीनेशन में भी काफ़ी प्रोग्रेस हो गई है दिल्ली में, तो धीरे धीरे अभी तो हालांकि नवीं से बारहवीं के लिए हाइब्रिड क्लासेस जारी रहेंगी, स्कूल खोल दिए जाएंगे सात तारीख से, लेकिन हाइब्रिड क्लासेस जारी रहेंगी, ऑनलाइन क्लासेस भी जारी रहेंगी। और धीरे धीरे हम इस स्टेज में बढ़ की तरफ बढ़ेंगे, समय आ गया है, धीरे धीरे हम उस स्टेज की तरफ बढ़ेंगे जब हाइब्रिड क्लासेस बंद कर दी जाएं और केवल फिजिकल क्लासेस, ऑफलाइन क्लासेस ही चलें। लेकिन फिलहाल सात तारीख से नवीं से बारहवीं के स्कूल खुलेंगे और वो हाइब्रिड क्लासेस भी चलती रहेंगी उनकी। आठवीं क्लास या उससे नीचे, नर्सरी से आठवीं क्लास तक के स्कूल उसके अगले हफ्ते से खोल दिए जाएंगे, अगले मंडे से, यानी कि चौदह तारीख से आठवीं से नीचे के सभी स्कूल, आठवीं और उससे नीचे के सभी क्लासेस के स्कूल खोल दिए जाएंगे। इससे पहले एक हफ्ते में स्कूलों को कहा गया है कि वो तैयारी करें स्कूल को खोलने की, और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि नर्सरी से आठवीं तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए जो भी टीचर्स आएंगे, वो चाहे गवर्नमेंट स्कूल में हो या प्राइवेट में, वो सब के सब वैक्सीनेटेड होने चाहिए, उन सब ने वैक्सीन लगवाई होनी चाहिए।
दूसरी बात कॉलेजेस को संबंध में है। दिल्ली में कॉलेजेस भी लगातार बंद हैं और बड़े बड़े कॉलेजेस में दाखिला लेने वाले बच्चे अपने घर के छोटे छोटे कमरों से बैठ के पूरी ग्रेजुएशन पूरी कर ले रहे हैं, दो दो साल निकल गए हैं उनके। इसलिए आज ये फैसला लिया गया कि इस मंडे से यानी सात तारीख से दिल्ली के सभी कॉलेजेस भी खोल दिए जाएंगे। और अब कॉलेजेस को कहा गया है कि वो ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे, अब उनकी ऑनलाइन क्लासेस नहीं चलेंगी, बल्कि सब के सब अब ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे। कॉलेजेस के लिए अब ये ज़रूरी होगा कि वो अपना ऑनलाइन क्लास बंद करके ऑफलाइन मोड में आएँ। सात तारीख से ये सिस्टम चालू हो जाएगा, मंडे से। यही सिस्टम स्किल के जितने इंस्टीट्यूशंस हैं, आईटीआईज, पॉलिटेक्निक, उन सब पे भी लागू होगा, वो भी सब सात तारीख से खोल दिए जाएंगे। कोचिंग इंस्टीट्यूट भी सात तारीख से खोलना अलाउड होगा। नाइट कर्फ्यू में अभी नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा, लेकिन उसका टाइम अब ग्यारह बजे से होगा। पहले दस बजे से होता था, अब नाइट कर्फ्यू ग्यारह बजे से शुरू होगा। सभी रेस्टोरेंट्स जो अभी दस बजे तक अलाउड थे, लेकिन उनको दस बजे के बाद कर्फ्यू के चक्कर में जल्दी बंद करा दिया जाता था, पुलिस भी उनको जल्दी बंद करा देती थी। तो अब ये निर्णय लिया गया है कि सभी रेस्टोरेंट्स ग्यारह बजे तक खुलने अलाउड होंगे। ग्यारह बजे से नाइट कर्फ्यू होगा, लेकिन ग्यारह बजे से पहले किसी रेस्टोरेंट को फोर्सफुली बंद नहीं किया जाएगा। ग्यारह बजे तक सभी रेस्टोरेंट्स संचालित हो सकेंगे। तीसरा एक एक निर्णय ये लिया है कि सभी ऑफिसेज अब हंड्रेड परसेंट अलाउड होंगे। अभी तक फिफ्टी परसेंट की कैपेसिटी में अलाउ किया गया था, अब सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट ऑफिसेज हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी के साथ फंक्शन कर सकेंगे। जिम, स्पा और स्विमिंग पूल ये भी अब खोलने अलाउ होंगे मंडे से। तो जो जिम संचालकों की मांग थी, स्पा वालों की और स्विमिंग पूल वालों की मांग थी, और ख़ासतौर से जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं स्विमिंग वगैरह के लिए, उनके लिए बड़ी मुसीबत थी। तो अगले मंडे से सात तारीख से जिम, स्पा और स्विमिंग पूल भी खोल दिए जाएंगे, अलाउड हो जाएंगे। साथ साथ जो एग्जीबिशन लगती हैं, बी टू बी एग्जीबिशन लगती हैं, बिजनेस टू बिजनेस एग्जीबिशन लगती हैं, तो एग्जीबिशन आयोजित करना भी अब अलाउड होगा। तो इस तरह से ये महत्वपूर्ण फैसले इसलिए लिए गए ताकि कोविड केस अब धीरे धीरे जैसे कम हो रहे हैं तो ज़िंदगी पटरी पे लौटे, लोगों का व्यापार भी आगे बढ़े और पढ़ाई भी आगे बढ़े। लेकिन इसमें आ, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि स्कूल खुल जाएंगे, सात तारीख से स्कूल खुलने शुरू हो जाएंगे, नौ नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल सात से खुल जाएंगे और नर्सरी से आठवीं के स्कूल चौदह फरवरी से खुल जाएंगे। स्कूल में अभी हाइब्रिड क्लासेस ही रहेंगी, ऑनलाइन क्लास भी चलेगी और ऑफलाइन भी चलेगी, लेकिन कॉलेजेस मंडे से खुल जाएंगे और फिर अब उनको ऑफलाइन क्लासेस डिस्करेज करने के लिए कहा जाएगा, ऑनलाइन क्लासेस वो केवल ऑफलाइन क्लासेस करें। स्किल, पॉलिटेक्निक, आईटीआई वगैरह सब खुल जाएंगे, कोचिंग इंस्टीट्यूट सब खोल दी जाएंगी।